हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और स्वागत है आपका मेरे चैनल जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं c लैंग्वेज पर। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियोस में हमने डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट के सारे वेरिएशंस पे डिस्कस कर लिया है, जैसे कि if statement, else if statement या फिर नेस्टेड इफ, सभी वेरिएशंस पर हमने डिस्कस कर लिया हुआ है। यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखे तो उन वीडियोस को जरूर देख लें। अब हम थोड़ा नेक्स्ट लेवल पर पढ़ते हैं और यहाँ पर एक ऑपरेटर का डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है logical operator. Logical operators are used when we want to test more than one condition and then make decisions. C has the following logical operators. देखिए, अभी तक हमने क्या किया हुआ है, जो डिसीजन मेकिंग स्टेटमेंट देखे उसमें कुछ इस तरह का फॉर्म देखा है कि हमारे पास होता है इफ स्टेटमेंट और यहाँ पर हम लिखते हैं कंडीशन। लेकिन आपने देखा होगा कि हम इफ के बाद में हमेशा सिर्फ एक ही कंडीशन दे पाते हैं। यदि हमको एक से ज़्यादा कंडीशन पर काम करना रहता है तब हम क्या करते हैं, इसमें अलग-अलग वेरिएशंस यूज़ करते हैं। जैसे इफ के बाद हम एल्स इफ यूज़ करते हैं या फिर नेस्टेड इफ यूज़ करते हैं या फिर एल्स इफ लेडर यूज़ करते हैं। लेकिन यदि हमको एक ही साथ एक से ज़्यादा कंडीशन पर काम करना है या उस कंडीशन को चेक करना है तब हम यहाँ पे लॉजिकल ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। मीन्स यदि हम कुछ इस तरह से यहाँ पे लिखते हैं ए लेस देन बी, तो ये जो लेस देन है हमारा, ये क्या है, रिलेशनल ऑपरेटर है और इसके लिए ऑपरेंड क्या है, हमारे वेरिएबल्स होते हैं। लेकिन जब हम लॉजिकल ऑपरेटर यूज़ करते हैं तो वहाँ पर जो ऑपरेंड होते हैं वो नॉर्मल वेरिएबल या वैल्यू ना होकर खुद अपने आप में एक कंडीशन होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो लॉजिकल ऑपरेटर हमारे पास तीन प्रकार के होते हैं। जैसे कि फर्स्ट जो होता है उसको हम बोलते हैं लॉजिकल एंड। फर्स्ट है हमारे पास लॉजिकल एंड, इसको कुछ इस तरह के सिंबल से हम रिप्रेजेंट करेंगे। सेकंड होता है हमारे पास लॉजिकल और, इसके लिए ये सिंबल रहता है। और थर्ड है हमारे पास लॉजिकल नॉट, इसके लिए ये सिंबल होता है। तो ये तीन प्रकार के हमारे लॉजिकल ऑपरेटर होते हैं जो कि अब हम यूज करने वाले हैं। अब यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, नॉर्मली यदि हमारे पास कंडीशन है तो वहाँ पे क्या होता है, जो ऑपरेंड होते हैं वो क्या है, हमारे वेरिएबल होते हैं। लेकिन अभी मैंने बताया कि यदि हम लॉजिकल ऑपरेटर यूज़ करते हैं तो इसके लिए जो ऑपरेंड होते हैं वो नॉर्मल वेरिएबल न होकर अपने आप में कंडीशन होती है। जैसे मान लीजिए पहली कंडीशन ये है और दूसरी कंडीशन मान लीजिए हमारे पास ये है ए लेस देन सी। अभी इन दोनों पे यदि हमको एक साथ काम करना है तो हम बीच में क्या लगाएंगे, लॉजिकल ऑपरेटर लगाएंगे। जैसे कि हमने यहाँ पे लॉजिकल एंड लगा दिया, इसके अलावा आप लॉजिकल और भी लगा सकते हैं। ये दोनों ऑपरेटर बाइनरी ऑपरेटर है, मीन्स यहाँ पे दो ऑपरेंड हमको चाहिए रहेगा। इसके अलावा जो हमारे पास लॉजिकल नॉट है वो हमारा यूनरी ऑपरेटर है, यहाँ पे एक ही कंडीशन से हम काम कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है कि जब आप दो कंडीशन देखते हैं तो दो कंडीशन में से एक ट्रू और दूसरी फॉल्स हो सकती है, या फिर दोनों ही ट्रू या दोनों ही फॉल्स हो सकती है। तो उसके हिसाब से यहाँ पे कुछ कंपैरिजन बनते हैं या कुछ कॉम्बिनेशन बनते हैं जिनको हमको डिस्कस करना है। सबसे पहले डिस्कस करते हैं हम लॉजिकल एंड के लिए।
लॉजिकल एंड। यहाँ पे एक टेबल बनाते हैं, ऑपरेंड वन और operand two. Operand one operand two का मतलब है condition one and condition two. और यहाँ पे देखते हैं रिजल्ट क्या आएगा। तो देखिए लॉजिकल एंड में क्या होता है, यदि आपके पास ऑपरेंड वन और ऑपरेंड टू है, मीन्स कंडीशन वन और कंडीशन टू है, तो क्या क्या कॉम्बिनेशन बन सकते हैं। पहली कंडीशन ट्रू है और दूसरी भी ट्रू है। यदि ऐसा होता है तो आपको ओवरऑल जो रिजल्ट है वो भी क्या मिलेगा, ट्रू मिलेगा। यदि पहली कंडीशन ट्रू है और सेकंड कंडीशन फॉल्स है तब रिजल्ट क्या मिलेगा, फॉल्स मिलेगा। यदि पहली कंडीशन फॉल्स है और दूसरी कंडीशन ट्रू है तब भी रिजल्ट क्या मिलेगा, फॉल्स। और यदि दोनों ही कंडीशन फॉल्स है तब भी आपको रिजल्ट क्या मिलेगा, फॉल्स मिलेगा। इसका मतलब ये होता है कि यदि आप लॉजिकल एंड यूज़ कर रहे हैं और लॉजिकल एंड यूज़ करते समय यदि दोनों में से एक कंडीशन भी यदि फॉल्स होती है तो आपको रिजल्ट में क्या मिलेगा, फॉल्स मिलेगा। यदि दोनों कंडीशन ट्रू होती है तभी यहाँ पे आपको ट्रू मिलेगा। एग्जाम्पल समझते हैं इसका। मान लीजिए हमारे पास तीन वेरिएबल है, तीनों इंटीजर टाइप के हैं और यहाँ पर उन वैल्यू जो वो वेरिएबल है उनकी वैल्यू है ए में टेन असाइन किया हमने, बी में ट्वेंटी असाइन किया हमने और सी में थर्टी असाइन किया हमने। यदि हम कुछ इस तरह से कंडीशन लिखते हैं, if A less than B logical and C less than B. अब हमको ये देखना है कि इस पूरे की जो वैल्यू है वो ट्रू आएगी या फॉल्स आएगी। जैसा कि हमको पता ही है कि यदि हम यहाँ पे ट्रू और फॉल्स पर काम करते हैं तो बूलियन वैल्यू हमको मिलती है, मीन्स ट्रू मीन्स हमको मिलता है वन और फॉल्स मीन्स मिलता है हमको जीरो। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं हमको वैल्यू ट्रू मिलती है या फॉल्स मिलती है। तो यहाँ पर जैसे हमने लिखा ए लेस देन बी, अब ए की वैल्यू कितनी है, टेन है, लेस देन बी, बी की वैल्यू कितनी है, twenty, ten less than twenty क्या मिलेगा, ट्रू मिलेगा। सी की वैल्यू कितनी है, thirty, less than B, B की वैल्यू कितनी है, twenty, thirty less than twenty क्या मिलेगा, फॉल्स मिलेगा। बीच में क्या लगा हुआ है, logical and, means true and false, true and false क्या मिलेगा, फॉल्स। तो इस पूरे की जो वैल्यू है वो हमको क्या मिलने वाली है, फॉल्स यहाँ पे मिलने वाली है। तो तब लॉजिकल एंड इस तरह से काम करता है। यहाँ पे दोनों कंडीशन के ट्रू होना जरूरी है, तभी आपको क्या मिलेगा, ट्रू मिलेगा। अब सेकंड पे डिस्कस करते हैं। सेकंड है हमारा लॉजिकल और। लॉजिकल और में भी क्या होगा, ऑपरेंड वन होगा, ऑपरेंड टू होगा और फिर रिजल्ट देखेंगे। यहाँ पर भी हमारे पास चार केस हो सकते हैं।
सेम केस है, true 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 false false true false false. अब यहाँ पे क्या होता है, यदि हम लॉजिकल और यूज़ कर रहे हैं तब यदि दो में से एक कंडीशन भी ट्रू है तब यहाँ पे हमको रिजल्ट ट्रू मिलता है। जैसे यदि दोनों ही ट्रू है तब भी ट्रू मिलेगा, पहली कंडीशन ट्रू है तब भी ट्रू मिलेगा, सेकंड वाली ट्रू है तब भी ट्रू मिलेगा, लेकिन यदि दोनों ही फॉल्स होती है तभी हमको रिजल्ट यहाँ पे क्या मिलेगा, फॉल्स मिलेगा। यदि हम यही वाला एग्जाम्पल देखें, मान लीजिए हमने यहाँ पे लिखा if A less than B, लेकिन इस बार हमने लगाया लॉजिकल और सी लेस देन बी। अब ए लेस देन बी हमने क्या लिखा है, ten less than twenty, logical और थर्टी लेस देन ट्वेंटी। ये कंडीशन क्या है, ट्रू है, और ये वाला क्या है, फॉल्स है। लेकिन अभी हमने टेबल में देखा कि यदि दो में से एक भी ट्रू होती है तब हमको रिजल्ट क्या मिलेगा, ट्रू मिलेगा। तो यदि लॉजिकल और लगाते हैं और दो में से यदि एक भी ट्रू होती है तब हमको रिजल्ट क्या मिलेगा, ट्रू मिलेगा। अब देखते हैं लॉजिकल नॉट के बारे में। लॉजिकल नॉट हमारा यूनरी ऑपरेटर है, मीन्स यहाँ पे एक ही काम होता है, एक ही ऑपरेंट पर काम हो जाता है, तो ऑपरेंट वन ही यहाँ पे रहेगा और यहाँ पे रिजल्ट आएगा। अब जब यहाँ पे एक ही ऑपरेंट है तो कॉम्बिनेशन भी सिर्फ दो बार बनेगा, मीन्स या तो ट्रू हो सकता है या फॉल्स हो सकता है। तो यदि कंडीशन की वैल्यू ट्रू निकलती है और यदि हम वहाँ पे लॉजिकल नॉट अप्लाई कर रहे हैं तो ट्रू का ये क्या कर देगा, फॉल्स कर देगा, और फॉल्स का क्या करेगा, ट्रू करेगा। एग्जाम्पल मान लीजिए हमने कुछ इस तरह लिखा, if A less than B, और ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे, टेन है, लेस देन बी, बी की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी है। तो यहाँ पर अगर यदि आप नॉर्मल इसको यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, टेन लेस देन ट्वेंटी लिखा हुआ है, मीन्स ये क्या निकलना चाहिए, ट्रू निकलना चाहिए, और इसकी वैल्यू क्या है हमारे पास, ट्रू है, ठीक है। लेकिन हम यदि यहाँ पे नॉट अप्लाई कर देते हैं, ठीक है, हमने यहाँ पे क्या अप्लाई कर दिया, लॉजिकल नॉट अप्लाई कर दिया, तब इसकी वैल्यू क्या निकलेगी, फॉल्स निकलेगी। मीन्स जो भी यहाँ पे एक्चुअल वैल्यू रहती है उसका नॉट यहाँ पे कर देता है, मीन्स अपोजिट कर देता है, तो इसकी वैल्यू क्या निकलेगी, फॉल्स निकलेगी। अब देखते हैं यहाँ पर एक प्रोग्राम। प्रोग्राम जैसे कि है हमारे पास write a program to find greatest number among three numbers. इससे पहले हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया, लेकिन वहाँ पे हमने नेस्टेड इफ का कंसेप्ट यूज़ किया था। आज हम करने वाले हैं यहाँ पे लॉजिकल ऑपरेटर का यूज़। तो यदि हमारे पास तीन नंबर है ए बी सी और इसमें से हमको ग्रेटेस्ट नंबर निकालना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली ए का कंपैरिजन बी से करेंगे और ए का कंपैरिजन सी से करेंगे, और बीच में कौन सा ऑपरेटर लगा देंगे, लॉजिकल एंड। यदि दोनों ही कंडीशन ट्रू हो जाती है, इसका मतलब कौन ग्रेटेस्ट हो जाएगा, ए ग्रेटेस्ट हो जाएगा। सेकंड कंपैरिजन हम कर लेंगे बी का ए से भी और बी का सी से भी। यदि दोनों ही ट्रू हो जाती है तो कौन ग्रेटेस्ट हो जाएगा, बी ग्रेटेस्ट हो जाएगा। और यदि ये दोनों कंडीशन फॉल्स हो जाती है, इसका मतलब हम किस पार्ट पे जाएंगे, एल्स पे जाएंगे। डिफॉल्ट स्टेटमेंट में क्या जाएगा, सी इज ग्रेटेस्ट. तो सॉल्व करते हैं इसको।
सबसे पहले हमने दोनों हेडर फाइल ले ली, include S T D I O dot H, include conio dot H, ठीक है। मेन फंक्शन ले लेते हैं, वॉइड मेन, तीन वेरिएबल डिक्लेयर कर लेते हैं, integer A B C, message दे देते हैं print F enter three values, scan F करा लेते हैं, percent D percent D percent D, address operator A, address operator B, address operator C. सबसे पहली कंडीशन लगाते हैं if A greater than B logical and A greater than C. यदि ये कंडीशन ट्रू होती है, मीन्स ए बी से भी बड़ा हो जाता है और ए सी से भी बड़ा हो जाता है, तब हम क्या प्रिंट करेंगे यहाँ पे, print F percent D is greatest, ठीक है, और यहाँ पे ए की वैल्यू। यदि ऐसा नहीं होता है तब हम यहाँ पे सेकंड कंडीशन लगा देते हैं, B greater than A logical and B greater than C, और यहाँ पे प्रिंट करते हैं परसेंट डी इज ग्रेटेस्ट, और यहाँ पे वैल्यू किसकी आएगी, बी की। और यदि दोनों ही कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो हम डिफॉल्ट पे जाएंगे, else print F percent D is greatest और यहाँ पे सी की value, then main function close. यहाँ पे दोस्तों क्या होगा, कोई भी यदि आप वैल्यू देते हो, जैसे मान लीजिए ए बी सी और आपने यहाँ पे वैल्यू दी सिक्स फाइव फोर, तो सबसे पहले यहाँ पे कंपैरिजन होगा, यहाँ पे कंपैरिजन होगा तो सिक्स ग्रेटर देन फाइव और सिक्स ग्रेटर देन फोर। देखिए यहाँ पे भी कंडीशन ट्रू हो जाएगी और यहाँ पे भी ट्रू हो जाएगी। यदि ये पूरे दोनों ट्रू हो जाती है तो इसका मतलब पूरी वैल्यू क्या होगी, ट्रू हो गई, और हम यहाँ पे एंटर कर जाएंगे और क्या प्रिंट करेंगे, ए इज ग्रेटेस्ट, ठीक है। मान लीजिए सेकंड केस हम देते हैं सिक्स सेवन फोर, अब यहाँ पे अगर हम कंपेयर करते हैं सिक्स ग्रेटर देन सेवन, ठीक है, तो ये कंडीशन क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। और यहाँ पे क्या है, हम कंपेयर करेंगे यहाँ पे सिक्स ग्रेटर देन फोर, तो यहाँ पे तो कंडीशन ट्रू रहेगी लेकिन यहाँ फॉल्स रहेगी। तो यदि दो में से एक भी फॉल्स हो जाती है तो ये ओवरऑल क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। तो हम कहाँ जाएंगे, एल्स पे जाएंगे। फिर यहाँ पे कंपेयर करेंगे सिक्स ग्रेटर देन Sorry seven greater than six and B की वैल्यू क्या है? सेवन ग्रेटर देन फोर। अब यहाँ पे दोनों कंडीशन ट्रू हो रही है तो फिर यहाँ पे क्या प्रिंट हो जाएगा? बी इज़ ग्रेटेस्ट. इस तरह यदि आप कोई थर्ड केस लेते हैं फोर फाइव नाइन, तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं कि सी बड़ा है। यदि आप लॉजिकल ऑपरेटर पर काम कर रहे हैं, इसका मतलब जो यहाँ पे ऑपरेंड रहेंगे वो भी नॉर्मल वैल्यू ना हो कि क्या रहेंगी, कंडीशन रहेगी, और उन कंडीशन के ट्रू या फॉल्स होने पर डिपेंड करेगा कि आपका जो ओवरऑल रिजल्ट है वो क्या निकलेगा। ओके फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में बस इतना ही, जिसमें आपने देखा कि लॉजिकल ऑपरेटर को किस तरह से यूज़ किया जाता है। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.